नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आपका बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों, जो लिस्ट व्यू है ना, उसका स्क्रोलिंग आइटम को आप सेव कर सकते हैं। स्क्रोलिंग के दौरान जो आइटम्स होते हैं, पार्टिकुलर सिलेक्टेड आइटम्स को आप सेव कर सकते हैं। ठीक है, काफी जबरदस्त कॉन्सेप्ट है दोस्तों। आपको ऐसे कुछ भी समझ में नहीं आएगा, आपको डायरेक्ट देखना पड़ेगा ये वीडियो को पूरा लास्ट तक, तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों हम जो है ना क्रेडिट दे देते हैं। आप जो है ना इन भाई साहब को सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, फुल सपोर्ट कीजिएगा ये project file के लिए दोस्तों। sketchware pro का project file है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों हम जो है इसको चेंज करते हैं, ठीक है, ये टेक्स्ट को हम चेंज करते हैं दोस्तों यहाँ से। तो यहाँ पर दोस्तों हम लिखेंगे फाइंड, ठीक है, फाइंड हम लिखते हैं, या फिर दोस्तों हम यहाँ पर लिख सकते हैं फाइंड द सिलेक्टेड आइटम्स, ठीक है, फाइंड द आइटम्स, तो हाँ सिलेक्टेड, सिलेक्टेड आइटम्स, ठीक है दोस्तों। तो ये हमने लिख दिया है। अरे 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 हाँ, तो दोस्तों ये हमने यहाँ पर लिख दिया है दोस्तों। साइज को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। हाँ, तो ये हो गया, आप क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद ये लिस्ट व्यू है दोस्तों, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, आपको अभी समझ में आएगा। ये कस्टम लिस्ट व्यू है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इसे जो है हम थोड़ा सा रेड कलर का कर देते हैं, इसका साइज को थोड़ा सा इंक्रीज करके हम क्या करेंगे, कलर को रेड कर देंगे ताकि आपको भी थोड़ा सा देखने में आए, ठीक है। आ, ओके दोस्तों, इसका साइज को कर देंगे सिक्सटीन, हाँ ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया है। अभी दोस्तों हम जो है ना ये दोस्तों इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। मैं आपको बिल्ड करके दोस्तों दिखा देता हूँ। थोड़ा सा वेट कीजिए दोस्तों, थोड़ा सा समय लगेगा। ये देखिए, ये जो है ना इंस्टॉल करने के लिए बोल रहा है दोस्तों। चलिए हम इसे इंस्टॉल कर लेते हैं दोस्तों। हाँ, अब इसे ओपन करते हैं दोस्तों। जब तक आप जो है ना ये देख नहीं लेते, यहाँ पर हमें जो है टेक्स्ट को चेंज करना पड़ेगा दोस्तों, सॉरी हम कर लेते हैं दोस्तों। जब तक जो है ना आप जो है देख नहीं लेते ये project file को, तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। ये स्क्रोलिंग जो स्क्रोलिंग होने दौरान जो आइटम्स है आप उसको सेव कैसे कर सकते हैं, ठीक है। पार्टिकुलर आइटम्स को आप सेव कैसे कर सकते हैं, ये आपको project file कंप्लीट देखने के बाद ही आपको पता चलेगा, आप इस एक्टिविटी को समझ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लिख देते हैं आइटम्स, आइटम्स, ठीक है, ये हो गया आइटम्स डॉट डॉट डॉट, तो ये हमने लिख दिया है। आ, ओके, हम दोबारा इसको इंस्टॉल करते हैं दोस्तों। इसीलिए बोल रहा हूं दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप करके पूरा लास्ट तक देखिएगा तो आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगा। और ये प्रोजेक्ट फाइल का downloading link आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास टोटल कितना सारा है, वन फिफ्टी फाइव जीरो दोस्तों हमारे पास आइटम्स है। तो मान लीजिए दोस्तों, मान लीजिए मैं जो है यहाँ पर ये 31 आप देख, देख सकते हैं, इसका पर मैंने इसका क्लिक कर दिया, ठीक है, क्लिक कर दिया। और मैं दोस्तों अभी देखिए मैं यहाँ पर पहुँच गया। तो मैंने कौन सा आइटम का ऊपर क्लिक किया था वो मेरे को ढूंढना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइंड द सिलेक्टेड आइटम्स, इसका पर मैं क्लिक करता हूँ तो जो भी आइटम मैंने उसका ऊपर क्लिक किया था वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो है ना, ये यही एक्टिविटी है दोस्तों। आप जो है ना, मान लीजिए मैं जो है यहाँ पर ये 94 का ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, और मैं कहीं भी चला जाता हूँ दोस्तों। अगर मैं इसको फाइंड करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली दोस्तों स्क्रॉल करेगा और मेरे को यहाँ पर लेके आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़बरदस्त दोस्तों, ये देख सकते हैं 106, तो ये 106 में दोस्तों लेके जाएगा, आप देख सकते हैं। तो ये दोस्तों आप जो है सेव कर सकते हैं। देखिए ये इसको इस यहाँ पर जो है ना मैं थ्री नाइन का पर क्लिक करता हूँ दोस्तों, उसके बाद मैं यहाँ चला आता हूँ, मैं कहीं भी जाता हूँ, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली दोस्तों जो है आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपको बता देगा आप कौन सा आइटम का ऊपर सिलेक्ट किया था। तो ये एक्टिविटी है दोस्तों, ठीक है, काफ़ी ज़बरदस्त है। बहुत सारे कामों में आप, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सारे कामों में आप ये एक्टिविटी का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो ये प्रोजेक्ट फाइल की मदद से आप ये एक्टिविटी को बहुत इजीली समझ सकते हैं दोस्तों, बहुत इजीली समझ सकते हैं। तो अगर आपको पसंद आता है दोस्तों, आप ये प्रोजेक्ट फाइल को जरूर डाउनलोड कीजिएगा और दोस्तों चेक कीजिएगा। तो बस वीडियो खत्म। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है दोस्तों जरूर लाइक कीजिएगा। जो भी सवाल है आपका, जो भी क्वेश्चन है दोस्तों, आप जरूर कमेंट कीजिएगा कीजिएगा अपना दोस्तों के साथ ये वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक भी हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके घंटी बटन को प्रेस कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का जबरदस्त इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट और हाँ दोस्तों आपके लिए हेल्पफुल टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही दोस्तों। राधे राधे, जय श्री राम।